आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ब्रेकफास्ट। इसे हम कहते हैं tacos. Tacos जो है बहुत ही आसान तरीके से आज मैं आप लोगों के सामने बनाकर प्रस्तुत करूंगी, जो आप कभी भी बनाकर रेडी कर सकते हैं और बच्चे इसे मांग मांग कर खाएंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप लोग एक बार इस tacos को ज़रूर अपने घर पे ट्राई करें, बहुत आसान है इसे बनाना। तो चलिए हम चलते हैं बनाने tacos. अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई tacos की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो आइए चलते हैं हम बनाने tacos. Tacos बनाने के लिए हमने ये ले लिया है मैदा। आप गेहूं के आटे में बना सकते हैं, पर मैदे से ही बनाया जाता है ज़्यादातर। इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर रहे हैं और बहुत ही थोड़ा सा इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा हमें खस्ता नहीं करना है। और इतने में ही हमको पानी ऐड करके अच्छे से इसका सॉफ्ट डो तैयार करना है। सॉफ्ट डो का मतलब जैसे रोटी का आटा होता है ना, बिल्कुल वैसा ही हमको इसका आटा बनाकर रेडी करना है। अब इसे अच्छी तरह से उंगलियों की सहायता से इस तरह से हमें मारना है। मार के इसको अच्छा सा एक सॉफ्ट डो हमें बनाकर रेडी करना है। तो ये हमारा लगभग बनकर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, इसे इस तरह से जैसे कि एक पिंड बनाते हैं, एक पिंडी बनाते हैं, उस तरह से हमको इसे करना है। यानी कि इसका सारा आटा एक जगह इकट्ठा करके इस तरह से हमें इसे कर लेना है। उसके बाद से हमें इसे किसी भी बर्तन या फिर कपड़े से ढककर रख देना है। तो हमारा आटा फूल रहा है। तो अब हमने क्या किया, हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए हमने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में हमने डाल दिया है सरसों का तेल। आप रिफाइंड ऑयल का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हमारा तेल गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ चीज़ें। तो हम इसमें डाल रहे हैं बारीक कटी हुई प्याज। ध्यान रखिएगा क्या क्या इसमें ऐड हो रहा है। बारीक कटी हुई प्याज है, आधी प्याज है, आधी हमने खड़ी कटी हुई प्याज ली, थोड़ी लंबी लंबी हमने कटी हुई प्याज ऐड कर ली। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड कर रहे हैं। इसके साथ साथ इसमें हम ऐड कर रहे हैं हरी मिर्च और इसमें ऐड कर रहे हैं लहसुन। लहसुन अगर आप नहीं खाते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं अदरक। उसके बाद हम इसको अच्छे से इस तरह से हम इसे भून लेंगे। इसका कलर बहुत ज़्यादा नहीं चेंज करना है और ना ही बहुत ज़्यादा कच्चा रखना है। यानी कि जब हम जब हम स्टफिंग तैयार करें तो ये दिखना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो ये हमारा तैयार है। अब हम इसे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए, हमारा वो भी ठंडा हो गया है। अब हम आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो ये जो स्टफिंग होती है आलू की बना कर रेडी होती है। कुछ लोग पनीर की बनाते हैं, कुछ लोग चीज़ की बनाते हैं। आप जिसका चाहे उसका बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो हमने उबले हुए आलू ले लिए थे, उसमें हमने कुटी हुई लाल मिर्च डाल दिया है, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अब हमारा जो स्टफिंग है वो भी ठंडा हो गया था तो उसे भी ऐड करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इसको हल्का सा मैश करेंगे। तो उसके लिए हमने थोड़ा सा इसमें जो मैगी मसाला होता है वो ऐड कर दिया, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा हरा धनिया। बहुत ज़्यादा हमने इसमें मसाले नहीं ऐड किए हैं। कुछ हमने आलू को इसमें पहले मैश कर लिया तब हम वो जो स्टफिंग तैयार की थी वो ऐड करेंगे, क्योंकि क्या होता है कि जब हम पहले ही ऐड कर देते हैं तो अच्छे से आलू मैश नहीं होता है, इसलिए ध्यान रखिएगा कुछ आलू मैश करने के बाद ही, देखिए जैसे फिसल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप मैश करने के पहले मिला देंगे तो क्या होगा कि आपके जो आलू हैं अच्छे से मैश नहीं होते हैं। तो इसलिए ध्यान रखिएगा कि आपने आलूओं को मैश करने के बाद ही उस स्टफिंग को मिलाइए। तो ये देखिए हमारा आटा भी बिल्कुल तैयार है, एकदम सॉफ्ट आटा हमारा बनकर रेडी हुआ है। जैसा हमको आटा चाहिए था ना बिल्कुल वैसा ही। अब स्लैब पे हम कुछ सूखा आटा ऐड करेंगे, आप चकले का भी प्रयोग कर सकते हैं। और उसके बाद से जो आटा है इस आटे का हम एक बड़ा सा रोल तैयार करेंगे। इस तरह से हम घुमा घुमा के हम हाथों की सहायता से हम इसका रोल तैयार करेंगे। रोल तैयार करने के बाद से इसको हम अलग अलग पार्ट में डिवाइड करेंगे, एकदम बराबर पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। तो ये हमारा, हमने इसको सारे पार्ट में डिवाइड कर दिया है। अब हम इसका बनाएंगे क्या, रोटियां बनाएंगे। तो हम इसकी रोटियां बनाएंगे। इतने ही आटे में आपके लगभग 8 से 10 tacos बन जाएंगे, क्योंकि अभी इसका एक्स्ट्रा कटिंग भी निकलेगा। हम बड़ी बड़ी रोटियां बेल ले रहे हैं, तो ये हम बड़ी बड़ी रोटियां बेल रहे हैं, एक नहीं, आपको जितने भी tacos बनाने हैं आप उतनी सारी रोटियां बेल लीजिए। एक साथ बेलना चाहिए एक साथ बेल लीजिए, आप अलग अलग टाइम पे बेलना चाहिए अलग अलग टाइम पर बेल लीजिए। पर मैं एक साथ ही बना ले रही हूँ जितने हमको बनाने हैं, क्योंकि सुबह का टाइम है, सभी को नाश्ते की ज़रूरत है और बच्चों को ये वाला नाश्ता बहुत पसंद आता है। तो अब हमने ये देखिए रोटियां हमने ये बेल ली हैं। अब इन रोटियों को हम एक आकार देंगे, एक ही आकार का होना चाहिए, इसलिए हमने ये स्टील के ढक्कन ले लिया था और उसी से हम इसे कट कर दे रहे हैं। जितनी भी हमारी रोटियां हैं उन सभी रोटियों को हम उसी स्टील के ढक्कन से कट करेंगे, ताकि सारे के सारे जितने भी हमारी रोटियां हैं सबका आकार एक जैसा हो, क्योंकि उनका आकार अलग अलग नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो हम सारी रोटियों को कट करके इस तरह से निकाल लेंगे। अब हम रख देंगे पैन। पैन हमारा हो रहा है गरम। पैन हमारा जैसे ही गर्म होता है हम उस पर डाल देंगे रोटियां। तो ये हमने रोटी डाल दी है। इसको अच्छी तरह से सेकना है, इसको कच्चा नहीं रखना है, ध्यान रखिएगा, लेकिन जलाना भी नहीं है, क्योंकि अगर जल जाएगा तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन कच्चा भी नहीं रखना है, यानी कि इसको अच्छी तरह से हमें दोनों तरफ से इस तरह से सेक लेना है। ये एक रोटी हमारी सिक गई है। अब हम जितनी बची हुई हमारी रोटियां हैं उसको इसी तरह से हम सेक लेंगे, लेकिन ध्यान रखिए डालते ही तुरंत ये गर्म रहता है, तो इसलिए आपको तुरंत पलटना है इन रोटियों को। इसीलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा रहे हैं ताकि आपको से कोई भी गलती ना हो, आप आसानी से इस नाश्ते को बना सकते हैं।
तो हमारी सारी रोटियां बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इन रोटियों में स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग भरने के लिए हम इस पर लगाएंगे टोमेटो सॉस। आप चिली सॉस, शेजवान सॉस या फिर पिज़्ज़ा सॉस का भी प्रयोग कर सकते हैं। शेजवान सॉस हो तो और अच्छा है, इसका टेस्ट और बढ़ा देता है अधिक। और ग्रीन चटनी का भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जो भी आप इस पर चटनी लगाना चाहें लगा सकते हैं। मेरे पास टोमेटो सॉस था तो मैं उसी का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। आपकी सुविधा अनुसार आप कोई भी इस पर सॉस लगा सकते हैं, क्योंकि सॉस से इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। उसके बाद हम इसके ऊपर वो जो स्टफिंग हमने तैयार की थी वो स्टफिंग रखेंगे और स्टफिंग के ऊपर हम रखेंगे चीज़। चीज़ आप और अधिक मात्रा में रख सकते हैं, बच्चों की पसंद के अनुसार और अपनी पसंद के अनुसार। चीज़ जितना अधिक मात्रा में रहता है उतना अधिक टेस्टी लगता है, पर चीज़ हम लोग को उतना पसंद नहीं है, इसलिए हम लोग उतना ऐड नहीं कर रहे हैं। तो हम थोड़ा सा ही चीज़ ऐड कर रहे हैं, लेकिन आप जितना चाहें उतना इस पर चीज़ ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जितना अधिक इस पर चीज़ रहता है उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी बनकर रेडी होता है। ये देखिए, ये नाश्ता और बहुत ही झटपट बनकर तैयार होने वाला नाश्ता है। आप जब चाहे तो तभी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं और बच्चे ऐसा बहुत ही प्रेम से, बहुत ही मन से इसे मांग मांग के खाते हैं। अब उसके बाद जो हमने पैन रखा था जिसमें हमने रोटियां सेकी थी ना, उसी में हम लगा लेंगे मक्खन। मक्खन लगाने के बाद से जैसे ही हमारा मक्खन मेल्ट हो जाए तो हम सारी रोटियां जो हमने सेकी है उसमें से दो रोटी हम इसमें रख देंगे। क्योंकि इसमें सिर्फ दो ही रोटी का स्पेस है, इसलिए मैं इसमें दो ही रोटी सेक रही हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप भी दो ही रोटी सेकिए, क्योंकि क्या है कि जितना आपके पैन में स्पेस हो उतना ही आप इस पर रोटी बनाइए, ठीक है। ये देखिए झटपट बनकर रेडी होने वाला यह है। आप पनीर से भी बना सकते हैं, आप चाहे तो पनीर से बना सकते हैं, आप चाहें तो चीज़ के साथ सिर्फ सब्जियां आप डाल के बना सकते हैं। देखिए दोनों तरफ सेकने के बाद से जो नीचे का हिस्सा है इसको भी इस तरह से हमें सेकना है, यानी कि कहीं से हमें इसे कच्चा नहीं छोड़ना है, क्योंकि कच्चा रह जाएगा तो मैदा जो है वो अजीब सा लगता है। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि सब जगह से आपको अच्छी तरह से इसे सेक लेना है। तो ये हमारे tacos लगभग बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम बचे हुए जितने भी tacos हैं उसको भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। आप मक्खन की मात्रा को अधिक बढ़ा घटा सकते हैं, तो आप जितने भी tacos चाहें उतना आसानी से आप इस पर बना सकते हैं। मक्खन की मात्रा को आप जितना चाहें उतना बढ़ा घटा सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होने वाला नाश्ता है, इसीलिए मैंने आपके साथ इस नाश्ते को शेयर किया है। और बच्चों का तो बहुत ज़्यादा फेवरेट है। तो देखिए हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। आप लोग भी अपने घर पे इस tacos की रेसिपी को बनाइए, खाइए। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि मेरे सारे वीडियोज़ आप लोगों को कैसे लगते हैं। और आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए और मुझे इतना सहयोग करने के लिए। Thank you so much. Enjoy your day. और अपने बच्चों को ये वाला नाश्ता ज़रूर बनाकर खिलाइए। Thank you.